जुठा है मकार है फरेबी है जमाना देखा यही है अब तक उस दिन से आज तक गुलों में रंग बरे बादेनों बहार चले चंगे खाने दे के सानू नाल जमीर खरीदन रोटी पलियों खा के भी पला कोई मर दाए फिर कहीं देने बूटा गालां कर दाए कसम चाहे ले लो खुदा की कसम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम असलाम अलेकम प्रोग्रम फानल वकील जस्ट वन टीवी और मैं आपकी होस्ट एड़ोकेट नर्गिस नाहीप नाजरें आज हमारे स्टूडियो में हमारे भाई हमारे दोस्त बहुत ही लेनर्ड कॉंसल और बहुत अच्छे राइटर बहुत अच्छे पोईट बहुत अच्छे सिंगर एड़ोकेट हाई कोर्ट जनाम मुर्तरम उस्मान इम्तियास भटी तश्रीव फर्माए हैं उनकी खुबसूरत सारी जितनी भी उनकी ये क्रियेटिव्टी है जो उनोंने ये सारा कुछ किया हुआ है अक्टिविटीज करते हैं आप तो शेयर करते हैं आपको बहुत अच्छा लगए गया क्योंकि मैंने तो जब सुना एक तो उनकी आवाज इतनी खुबसूरत फिर का गाने का स्टाइल इतना खुबसूरत और शायरी इतनी अच्छी करते हैं कि अब और अपनी शायरी करते हैं तो मैंने तो मैं बड़ी इंप्रेस हुई हैं और मैंने का सर ये तो बड़ी अच्छी बात है कि वकीलों में माशाला इतने बड़े बड़े टेलेंटी हमारे द तो आपको वेलकम कहते हैं जनाब। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया दा करता हूँ जिस्ट वन जो चैनल है उनका शुक्रिया दा करता हूँ मैं कि जिन्हों ने वुकला की जो दबी हुई सलाहिते हैं उनको उजागर करने के लिए एक काम्याब काविश की है पाकिस्तान की किसी हिस्ते में वे इवन अबरॉड वो तश्रीफ लाएं यहां पर आके और अपनी जो उनकी क्रिक्टिव्टी है कोई उनकी एक्टिविटी है वो आके हमरे साच शेर करें अचा आपने शायरी करते हैं बहुरी खुबसुर्त मैंने आपकी शायरी अभी वह सह्वक्राइब है तो क्या बच्पन से करें है शायरी जो है हो बच्पन Сय TV कुर मैं साथ मीडर क्लास में था सारकासम साथ मेरे टीचर थे मैंने उस वक्त घजल लिखी तो लाबाली उमर थी, बच्पन था मेरा मैंने सारकासिम साभ को बड़े शौक से भी दिखाई कि यह लिखा है तो चूँके वो ज़रा रुमानमी थी अन्होंने मुझे कहा कि मुझे डांटा और मुझे याद है कि अन्होंने कहा कि अब बच्चे हो तुझे यह क्या कर रहे हैं अपना फूचर तबाह करो के चुकर उससे पहले मैं अपनी तहसील में टॉप कर चुका हुआ था अच्छा माश्या प्राइमरी में उसके बाद मेरी बहुत अच्छी स्कूलिंग थी बहुत अच्छा एक मुझे अच्छे लफ़ों में याद किया जाता है लेकिन टॉपर्स भी रुमान भी घज़ा लिख सकते हैं लेकिन उन्होंने यही समझा होगा में बेटा भी आप छोड़ते हैं तो उन्होंने एक मुझे शेयर पी उस वक्युक्त सुनाया पता नहीं उसका वूछ घलत है या जो जिस तरह मुझे याद है कि मुझे उन्हों जो राय थी मैट्रिक स्टुडेंट होने के नाते वो मेरे लिए वही फूरूटफुल थी और लेकिन उससे यूं हुआ कि उसके बाद मैंने जो कुछ भी लिखा मैंने फिर किसी के सामने उसको पताया नहीं किया पिर बोई रोग ही ना दें कोई मुझे लेकिन इसका मतलब एक शायर आपके अंदर मुझूद रहा और आप लिखते रहे लिखता था मैं मेरे वाला साब जो थे वो मुझे वाला साब है अल्ला पाक उनकी लंबी दिन्दगी करे ये सारी मैं समझता हूँ ये सलाहीते हैं ये सारा कुछ मुझे उन्ही की तरफ से मिला है उन्होंने पंजाब कुलीस में 25 साल सर्विस दी है और अब वो इंस्पेक्टर रटाइड हूए है 1992 में उन्होंने जो गौहों से हमें शहर में ले आई तब हम चोटे चोटे थे पढ़ाने के इसले में तो उन्होंने मुरीद्के का चाइस की थी मुरीद्के की उसकी रीजन ये थी कि उनकी जॉब लहूर में थी और जो हमारा कल्टिवेटी लैंड थी जो आना जाना था लोकल जो अपना एरिया था वो गौह हयातियां जिला गुजना वाला में था यह उन्होंने मरकज में अस्टे किया उदर भी असानी से जाया जा सके यह जॉब की जा सके तो मेरी जो बच्पन छारा मुरीद्के आख्तर माडल हई स्कूल मुरीद के और उसके बाद जनाई डियल स्कूल उसके बाद मैं गॉर्मन्ट हाइरसगेंडी जो वहां पे स्कूल है उसके कॉलिज में गया वहां से एफ-ए कंप्लीट किया और एफ-ए के फौरण बाद आपने जी-सी कॉलिज से ओनर्स किया गौर्मनेंट काले युनिवस्टी में 2019-13 मेरा बैच जी-सी युनिवस्टी जी-सी युनिवस्टी लहूर मुझे यह एदाज हासल है कि मैंने खुर्शीदुलहसन रिद्वी साहब प्रफेसर खान मुहम्मद चावला साहब और डाक्टर नाइम अनवर साहब और डाक्टर हाफज नाइम साहब जो इस वक्त मुझूदा डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक स्टुडिस के हैं उन से मैंन अच्छा वैसे एक बात बड़ी मज़े कि अब बता रहे थे कि जिसी में पढ़ रहे होते ना बच्चे उनके जहन में सी एस पी ऑफिस हारी गुसावाता है वह थे उसकी रीजन यह है कि वहां पर एक कंपिटिशन की फजा है और आप जिसको देखते हैं लाइवरी में लो अच्छ थे तो मैं आपको कालिज में मैंने टॉप किया आओ में 2009 में जब मेरा यह रिजल्ट आया तो मैंने अपनी क्लास में टॉप किया कालिज के जितने सुड़न्ट से पहली में पोजीशन थी तो उसके बाद गुवर्मन्ट कालिज में में मेरा नाम आ गया तो वहां सिंध के बहुत पढ़ने वाले जो प्रोविंसी के लोग थे सारे टॉपर्स और क्रीम मैं ने वहां पर देखी तो एक दम इनसान जिस तरह स्प्रेस हो जाते हैं कि यार यहां तो बड़े बड़े कंपिटिशन लोग हैं तो वहां पर यही रिजलन है आप देखते हैं कि च मैं इशाला CSS के एक्जैंस दे रहा हूं तो लेट स्पोस CSS ना हुआ तो PMS की एक्जैंस आते रहते हैं वह दे दूँगा और तो आपने भी ट्राइ किया CSS की मैंने त्यारी की थी और 2014 में मेरा इरादा था तो अनलुकिली तब यह हुआ कि इनकी जो क्राइटेरिया था स स्प्लांस अब्जेक्ट है उसमें मेरे लिए jjslection की जो option थी वह बहुत कम बची थी तो मैंने त्यारी start की लेकिन मैंने अपने हलातों वाकियात को देखके और अपनी सूर्थेहाल को देखके मैंने यही समझा कि मैं PMS की एक्जैम्स मैंने दे दी यह आई थिंक तब अगस्त में आये थे आथा तो यह law आपने क्या, by choice किया law इस तरह है कि अब यहाँ आपने थे नहीं, यह बाई चांस किया by choice नहीं है यह by chance इस तरह है यह choice के, अगर मैं कहूं तो choice मेरे बालग साब की है मेरे लिए by chance है मुझे बालग साब ने कहा कि वेटा, आप ऐसा करो CSS जो जो है, वह बहुत सारे लोग इसमें drop भी हो जाती है बहुत सारे लोग इसमें नकामियों हो जाती है मैंने देखे हैं मेरे वालग साब के cousins, मेरी फैमली है वह काफी well educated background है मेरे दादाबू जो थे educate थे, मेरे अबू के एक चाचू भी educate थे उनके बच्चे भी educate, मेरे वालग साब प्लीस में, sub inspector और तो एक well educated family थी वालग साब भी 100% aware थे कि CSS के candidates होते हैं उनके लिए क्या बहतर है तो उनने मुझे कहा कि बटा अपनी safe side रखो मुझे घर में जरूरत भी है वकील की तो मैंने कहा वालग साब से मैंने discuss किया कि क्या बहतर है मैं सिर्फ जो है वाफोईदारी करते हैं सिर्फ जो है वाफोईदारी करते हैं जैसा कि आपने बताया कि एक family background क्योंकि फादर प्लीस में रहें तो उनके साथ भी तालुक जो पढ़ता रहता है वो फोईदारी मेरी जो basic guideline मुझे वाला साब से में अजर जर ठीक है आप शायरी आप बहुत अच्छी करते हैं तो क्यों ना हम पहले आपकी शायरी सुनें फिर उसके बाद आपसे कोई दो-चार हम फरमाईश करेंगे हलका सा गुन-गुनाईएगा तो आप पहले अपनी शायरी सुनाएं जनाब गिरी बहुत हैं विजलियां दिले रिंदां पे आज तक ताजा हैं जखम दिल के उस दिन से आज तक और गर्दशे अयाम में फिसलन भी बहुत थी हर बार मैं ही फिसला उस दिन से आज तक और सब पैकरे वफा फिसलन की यान में मुँ फेरते ही देखे उस दिन से आज तक और जुटा है मकार है फरेबी है जमाना जुटा है मकार है फरेबी है जमाना देखा यही है अब तक उस दिन से आज तक और महबतें रफाकतें एहबाब का हुजूम सब वक्त की एजाद है उस दिन से आज तक और शेर है के मुखलिस घर जो है माँ बाप है जहां में मुखलिस घर जो है माँ बाप है जहां में बेलोस है ये रिष्टा उस दिन से आज तक और जमाने की तल्खियां तो मुकदर हैं तेरा नई तू पी रहा है इनको उस दिन से आज तक वाँ वाँ बहुत अच्छी बहुत अच्छी शायरी शायर को कहां दिल पे चोट लगती यह वो शायर जानता खाल मैंने अच्छा है कि तुमने दिल रखने को कह डाला कि बस अच्छा है शेर कहने में मेरा खुने जिगर लगता है क्या बात है क्या वाक्या है शेर कहने में मेरा खुने जिगर लगता है और अब इस तरह की शायरी के चांसी इसलिए भी नहीं है कि मेरी शादी टू 2017 में हो चुकी है अब शायरी मुख्तलिब होगी शायरी का रुख बदल गया जी बिलकुल शायरी का रुख तो बदलना चाहिए जिन्दगी में खुबसूरती आ जाती है जब अल्लाद अल्लाद की जात आपको ऐसा लाइक पार्टनर अता कर देती है कि वो आपसे हर तरह कापरेट करें आपकी केर करें आपको मुखबत बें यह आपने बड़ी खुबसूरत बात की इसलिए कि आपने घर भी जाना है यह पापी साहँ बार यह चले बहुत अच्छी बात है साथ बहुत अच्छा लगता है और मेरा खायल है कि यह नभी वसले सल्म की हदीस मुबारका भी है कि बहतरीन है वो इनसान जो अपनी फैमली के लिए बहतरीन है बिल्कुल अपनी रहाया आप से आपकी रहाया के बारे में बहुचा रहा है यह सबसे बड़ी बात है क्योंकि आपकी जो में राय है मुस्कराते चेरे के साथ आप एंटर हो और सलाम घर में करें सलामती आए घरवालों पर यह बड़ी अच्छी बात है अच्छा सार कुछ सुनाईए भी आपकुछ गुन गुनाते बड़त अच्छा है तो क्या सुनाएंगे हम फैस साथ का किलाम है जो मुझे बहुत ही पसंद है जो मैं आपको गुन गुना के सुनाता हूँ गुलों में रंग बरे बादेनों बहार चले चले भी आओ गुल्शंका कारुबार चले गुलों में रंग बरे बादेनों बहार चले जो हम पे गुजरी सो गुजरी मगर शबे हिजरां हमारे अश्क तेरी आकबत सवार चले चले भी आओ गुल्शंका कारुबार चले गुलों में रंग बरे बादेनों बहार चले मकाम फैज कोई मकाम फैज कोई राह में जचा ही नहीं जो कोई यार से निकले तो सुवेदार चले चले भी आओ गुल्शंका कारुबार चले गुलों में रंग बरे बादेनों बहार चले बादेनों बहार चले ले बादेनों बहार चले यह बस अलहमदुलिल्ला मुझे गुन गुनाने का भी शौक है इसमें मेरे असाथा का बड़ा करदार है मेरे पेरेंट्स की अप्रिसेशन है बड़ी बड़ ना पेरेंट्स सामकोर पे हमारे एक यहां वकील साब आया और उनने का यह गाना तो गालिया है लेकिन यह इतना हाइलाइट ने कीजिए कर मैंने का भाई आप हाईलाइट होने के लिए यहां पे आए हैं चूना हम आपको हाईलाइट करें क्यों नहीं मेरी मेरी अम्मी जो है न वो मुझे पीड़ती है जब वो गालाइट तो मैंने का मैंने का आप अप तक अपनी अपनी से इस बात बिटाई करवाते हैं यारी मैंने का यह इतना बुरा काम दो नहीं है आपने एक अच्छी से घजल लिखी है वकीलों के लिए इलेक्शन के हवाले से बही देखें नाजरी मैं आपको एक बात बताओं हर बंदे के अपनी सोच होती है हर बंदे के अपनी अपनी इसकी अपनी तिंकिंग है उसके उपर आप पहरा नहीं बिठा सकते जो वो मैसू किया एलेक्शन के हवाले से वो सुनाएंगे और हम सुनेंगे सर्थ हर कोई रॉस्ट्रम ते लम्या चाड़दाए असल गाले यारो इत्हे रोला पागदाए फिर कहीं देने बूटा गालां कड़दाए और चंगे खाने दे के सानू नाल जमीर खरीदन रोटी पल्यों खा के भी पला कोई मरदाए फिर कहीं देने बूटा गालां कड़दाए और एहो जई रोटी नालो नान पकवडे चंगे जेडी रोटी खा के लोकी आखन चंगे मन्दए और एवी कोई रोटी है जेडी खावे बंदे रोटी विच कचैरी बंदा-बंदा लबदाए फिर कहीं देने बूटा गालां काड़ दाए और जद सलामा हो मने थे ऐस वारी केड़ा बंदा जे मेरे वाला बंदा थे प्रापटी दा कम कारदा जे फेर केंदेने बूटा गालां काड़ दाए कैनिडेट बड़े ने थे आख नकलां वाले पैसे वाला बंदा लबो पैसा लबदाए पैसे वाला बंदा लब वो पैसा लगदा है फिर कहीं देने बूटा गाला करदा है और बिजनस कोई भी होवे पैसा लगदा है एवी ते एक बिजनस है पर अब सेंटी क्यों डरदा है फिर कहीं देने बूटा गाला करदा है और अलेक्शन कोई वी लड़दा ए थे खिदमत दे जजबे नाल अक्सर पैसे लाके ए थे कुरसी लबदाए फिर कहीं देने बूटा गाला करदाए और अलेक्शन वेच सारे ने चंगे बाद जितन तो करन पंगे नाले पुछन रोला केड़े केड़े कारदाए फिर कहीं द करदेने बूटा गाला करदाए और ग्रोप करदेने बांदर बंडा अच्छा ग्रोप करदेने बांदर बंडा ते डिजर्विंग बंडा वेख के हाथ पे आमाल दाए फिर कहीं देने बूटा गाला करदाए अलेक्शन नेड़े जे कोई मरजा है चाची ये बसेंटी दी चाची भी मर जैसे ते लैक्शन नेरे दोटा फिर कहीं देने जन्वरी तों देकर पिर मर जाए कोई चाची ते जन्वरी तों क्तूबर तीकर फिर मार जाए कोई चाची थे हर कोई सोन के आख दाए वकील दा दूरों लगदाए फिर कहीं देने बूटा फिर कहीं देने बूटा गाला कर दाए और सलामा करंत जीजी आखन ते नाले दिल विच सोचन वोटर अलेक्शन दे तक किड़ा गाला कर दाए और पिछले वादे दे कच्छे निकले प्रेजिले एक्जेक्टिव और पिछले वादे दे कच्छे निकले तो नमी बंदा उड़ दिया फार दाए और वाला भी बंदा उड़ दिया फार दाए और कहीं देने बूटा गाला कर दाए और एंड पे है के पिछ पिछले बरे मैं एक बंदे नू मूँ ते कह बइठा सौरी, हाले तक उटोदा फिर दा खाँ काड़ दाए, फिर कहीं देने बुटा गाला काड़ दाए, और पहले एलेक्शन मांगर में नू लेक्शन लागदा थी, पर होन में नू ते सिद्धा सिद्धा पंगा लागदा और है कि वो कला भाईयों के लिए है कि वोट शोट ते पहिंदे रहींदे, अलेक्शन आउंदे जानदे रहींदे, ते सजण सजना नू कहींदे रहींदे, यार इस गलतों रुस-रुस बेना चंगा लगदाए, फिर कहींदे यो भूटा गाला कड़दाए, और एक हासले क अलाम है जो सीखने के लिए भी है, कि आखनू ते बार माएं पर यारो, आखनू ते बार माएं पर यारो, मादे नाल पला कोई इंज भी करदाए, फिर कहींदे ने बूटा गाला करदाए, रोस्टरम ते आके हर कोई लम्या चढ़दाए, असल गल्ले यारो एथिर रोला पागदाए, फिर कहीं देए भी का अब देखें, आप देखें, वैसे इसमें आपने वो सारी चीजें हाईलाइट की हैं, जो आम तोर पे होती है, आप देखें ना कि अगर वो कहते हैं कि एलेक्शन लड़वाले की बात आती है, ते बंदा एदर उदरी वेंदा कि या ते जो कुछ विया सनाया है, एक बिटर हकीकत नहीं अबने इस प्रोग्राम दे तवस्थ देनाल, मैं सारे सीनियर्स नू रिक्वेस्ट करांगा, होना सी भी आ इस ता इस वक्त क्या ना सीनियर हो रहे हैं, कि अपने जुनियर्स नू काम अप्टेट करना सिखो, लीगल पुल यूजना की था जाए के लेक्शन आगया थे कार्ड बंड हो ते अई थे मेरा प्रोग्राम है थे मेरी गैधरिंग है यह वह मामलाद बच्चे जो तो पड़ के हो देने थे मां पे उती हो नहीं थारी यह उमीदां में वबस्ता हो दिया नहीं तो समझ देने साड़ा प कोई ब्रीफ उननों केसी छोटे मोटे दिखते जान कोछ शिखन थोड़ा जाके उन्हों इन्हा को मोटे कर ले जाए कि कारवालिया नों जाके और शर्मिंदगी ते पिचारिया ना सारी जिंदगी वालदान को ले लेके पिचारे खर्च का रहे बिलकुल ऐसे बड़ी अब वो खुदारा खासता रेड़ी तो छोनों की लगा नहीं सकते अब क्या करेंगे वो प्रैक्टिस करेंगे ना तो प्रैक्टिस कहां से होगी जिस वक्त उन्हें वो केसी जोंगे तो फिर यह ना चले जनाब आपके इस प्रोग्राम के यह जो आपने मैसिज कनवे किया है इसके हवाले से जो हमारे दोस्तों ने और अपने चोटे भाईयों का बहनों का उनका फ्याल रखें सरक मिशन में मिशन वह बड़े चांसी होते हैं अगर आप अगर समझती हूँ बात के देखें अगर को सदर सेक्टरी साल की एक गेम होती है पूरी एक साल की तरके गेम करना है और आके लोगों को बताना है तो ये वाकिया सही बात है अच्छा चले अब कुछ थोड़ा सा गुन गुनाएगा अब भी आपने वो बड़ा अच्छा गाना सुनाया था वो मेरे शौक दने एतबार तेनू आजा वेख मेरा इंतजार आजा एमे लड़न बहाने लबनाएं की तु सोच नाएं सितमगार आजा मेरे शौक दने एतबार तेनू आजा वेख मेरा इंतजार आजा क्या बात है बड़ी खुबसरे शायरी और ये भी कमाश है बहुत खुबसरे खुलाब अली ने बड़ा प्यारा गाया है अच्छे चले अब लास्क में कोई अर्दू सुनाए हमें आप खिनाब बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम कसम चाहे ले लो खुदा की कसम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम मेरी शायरी है तसवर तुम्हारा तुम्हारे बिना अब न जीना गवारा तुम्हें यूही चाहें गे तुम्हें यूही चाहें गे जब तक हैदम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम बहुत खुबसूद यूनको ही डेडिकेट कर रहा हैं जिनके लिए streaming बहुत महबतों से गुदाना चाहा है बहुत खुबस्रत, very nice, sir, बाकिया आपका माशाला, बहुत खुबस्रत आपकी आवास, बहुत खुबस्रत आपका कलाम, बहुत टैलेंटर शक्सियत, अल्ला आपको अच्छी सेत और लंबी जिन्दगी दे, हम आपके लिए दुआगों हैं, और आपके बहुत शुकर गुज आपका प्रोग्राम फिर करेंगे, सर्थ, ये तो कोई बाद नी, तो जनाम नाजरी आज का हमारा ये बड़ा खुबस्रत प्रोग्राम, मुतरम उस्मान इम्तियास भटी, एडवोकेट हाई कोट, फिरोजवाला बार से उनका तालुक है, उनके साथ था, हम शूर के आपको